के मंच पर सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने यूपी चुनाव पर बात करते हुए समाजवादी पार्टी को घेर लिया। अनुराग ठाकुर ने आरोप लगाया कि अखिलेश के राज में दंगे होते थे, घर जलते थे, लेकिन बीजेपी की सरकार में राम मंदिर बना।
उत्तर प्रदेश आने वाले दिनों में बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि वहां पर चुनाव है। भारतीय जनता पार्टी पे आरोप लग रहा है कि आप गन्ना की बात नहीं करते, आप जिन्ना की बात करते हैं। आपने भी एक बयान दिया, आपने कहा अखिलेश दंगा करवाते हैं और आप दंगल, लेकिन उनका दावा है कि, अखिलेश का दावा है कि इस बार 400 सीटों से ज्यादा वो जीत रहे हैं और योगी आदित्यनाथ और नरेंद्र मोदी की ऐतिहासिक हार होने जा रही है उत्तर प्रदेश के अंदर।
उनको टोपी महत्वपूर्ण है, हमें रोटी महत्वपूर्ण है।
किस टोपी की बात कर रहे हैं आप?
वो टोपी की राजनीति करते हैं और हम लोग रोटी उपलब्ध करवाने के लिए काम करते हैं। और मैं याद करवाना चाहता हूं अखिलेश जी को, सपा के राज में दंगे होते थे, हमारे अब दंगल होते हैं, वो भी खेलों को बढ़ावा देने के लिए। उनके समय घर जलते थे, हमारे समय घाटों पर दिए जलते हैं। उस समय राम भक्तों पर गोलियां चलती थी, अब राम मंदिर का निर्माण भव्य राम।